हेलो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम लोग fourth root of unity के बारे में जानेंगे। इस वीडियो के पहले मैंने cube root of unity के ऊपर ऑलरेडी एक वीडियो बना रखा है, तो अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप उसको भी जाकर देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो fourth root of unity मतलब होता है वन का पावर वन बाई फोर। आपने पिछले वीडियो में देखा था कि अगर मैं cube root of unity की वैल्यू फाइंड करूं which is one का पावर वन बाई थ्री, तो इसकी वैल्यू हमने देखी थी, इसकी तीन वैल्यूज़ आती हैं, वन, ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर। आज हम लोग fourth root of unity की बात कर रहे हैं, तो इसकी टोटल चार वैल्यूज़ आती हैं। एक होता है वन, एक होता है माइनस वन, एक होता है आई और एक होता है माइनस आई। ये टोटल चार वैल्यूज़ आती हैं वन का पावर वन बाई फोर कैलकुलेट करने पर। तो आज की वीडियो में हम लोग यही देखेंगे कि कैसे ये चार वैल्यूज़ आती हैं। तो सबसे पहले वन का पावर वन बाई फोर को हम लोग एक्स मान लेंगे। अब ये वन बाई फोर जब राइट हैंड साइड में आएगा तो एक्स का पावर फोर हो जाएगा is equal to one. अब इस वन को भी लेफ्ट हैंड साइड में भेज देंगे तो एक्स का power four minus one is equal to zero. इस एक्स के पावर फोर को मैं लिख सकता हूँ एक्स स्क्वायर का स्क्वायर माइनस इस वन को भी मैं लिख सकता हूँ वन का स्क्वायर is equal to zero. तो ये ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, तो A square minus B square का फॉर्मूला आप लोगों ने पढ़ा था, ये A plus B A minus B होता है। तो यहाँ ए की वैल्यू एक्चुअली ये एक्स स्क्वायर है, तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस वन और x square minus one is equal to zero. X square minus one को हम लोग और भी फैक्टराइज कर सकते हैं, इसे लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर। अब फिर इसमें a plus B A minus B का फॉर्मूला लगा देंगे तो ये जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस वन, एक बार आएगा एक्स प्लस वन और एक बार आएगा एक्स माइनस वन। ठीक है, तो बेसिकली मैंने कुछ नहीं किया है, एक्स का पावर फोर माइनस वन को फैक्टराइज किया है। अब ये तीनों ही फैक्टर जीरो के इक्वल हो जाएंगे, यानी x square plus one zero के इक्वल हो जाएगा, एक्स प्लस वन जीरो के इक्वल हो जाएगा और एक्स माइनस वन जीरो के इक्वल हो जाएगा। ठीक है, तो x प्लस वन जीरो के इक्वल है तो यहाँ से x की वैल्यू आएगी माइनस वन, क्योंकि प्लस वन को उधर भेज देंगे तो माइनस वन हो जाएगा। इस माइनस वन को भेजेंगे तो x की वैल्यू वन आएगी, क्योंकि माइनस वन उधर जाके प्लस वन हो जाएगा। एक्स स्क्वायर प्लस वन है तो x square is equal to हो जाएगा minus one, x is equal to हो जाएगा रूट माइनस वन और आगे प्लस माइनस आ जाता है, जैसा कि आप लोग जानते होंगे कि रूट लगाते हैं तो आगे प्लस माइनस आ जाता है, और साथ में x is equal to minus one, x is equal to one. आप लोगों ने ये भी पढ़ा था कि रूट माइनस वन को हम लोग आयोटा कहते हैं, आई रूट माइनस वन को हम लोग आयोटा या फिर आई कहते हैं, आप लोगों ने complex numbers में पढ़ रखा होगा। तो ये हो जाएगा x is equal to plus minus i. तो हमें टोटल चार वैल्यूज़ मिली, एक plus minus i, minus one और एक प्लस वन। तो x की हमें चार वैल्यूज़ कौन कौन सी मिली, एक वन, एक minus one, plus minus i है तो एक बार प्लस आई और एक बार माइनस आई। तो प्लस तो लिखते नहीं है, प्लस हटा दीजिए। यही चार वैल्यूज़ हैं fourth root of, fourth root of unity की। मतलब इसकी टोटल चार वैल्यूज़ आएंगी, वो है वन, माइनस वन, आयोटा और एक माइनस आयोटा। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ आपको आज का वीडियो समझ में आया होगा। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में हम लोग कुछ नए टॉपिक्स के बारे में डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए गुड बाय।